Hello friends, welcome to my channel. कैसे हैं आप लोग? तो दोस्तों, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ nutre ki sabji. एकदम अलग तरह की मैं बनाने जा रही हूँ, बहुत ही स्वादिष्ट बन के तैयार होती है। तो चलिए दोस्तों बनाते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक लीटर जो है गर्म पानी लिया है और उस पर मैंने डाल दिया है एक बड़ी कटोरी बीन, सोयाबीन की बड़ी, और इसको हम रख देंगे कम से कम दस मिनट के लिए ढक्कन लगा के, ताकि ये अच्छे से फूल जाए। तो दोस्तों यहाँ पे हमारी जो बड़ियाँ वो अच्छे से फूल चुकी है, दस मिनट हो चुके हैं और इस तरह के एक किसी भी झारे से जो है हम इनको अलग कर देंगे। तो सारी बड़ियाँ दोस्तों मैंने निकाल दी हैं और इनको थोड़ा सा ठंडा होने देंगे और हाथों से इस तरह से अच्छे से निचोड़ते हुए इसको हम दूसरे बर्तन में रख देंगे। तो दोस्तों आप लोगों से मेरी रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आती है तो लाइक, शेयर और अपने प्यारे प्यारे कमेंट मुझे ज़रूर दीजिए और वीडियो को दोस्तों पूरा देखिए। तो ये मैंने सारी भी जो न्यूटी है उनको मैंने अच्छे से निचोड़ दिया है। अब मैंने यहाँ पे डाला है एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटी चम्मच मैंने यहाँ पे लाल मिर्ची पाउडर डाला है और आधी छोटी चम्मच ही मैंने यहाँ पे हल्दी पाउडर और नमक हम डाल देंगे स्वाद के हिसाब से। साथ में दोस्तों मैंने यहाँ पे तीन चम्मच बेसन लिया है और बेसन को भी मैं इसमें डाल दूँगी और हाथों से इसको हम अच्छे से जो है मिक्स करेंगे और ताकि जो हमने ये बेसन और मसाला लिया है वो सारी बड़ियों में जो है अच्छे से कोट हो जाए। तो इस तरह से हम हाथों से इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और अब हम इसको दोस्तों ढक के रख देंगे पाँच मिनट के लिए, ताकि जो भी मसाला और बेसन हमने डाला है वो अच्छे से बढ़िया जो है वो एब्जॉर्ब कर ले। कढ़ाई जो है गैस में रख दी है और इसमें मैंने डाल दिया है तीन चम्मच सरसों का तेल और तेल को हम पहले अच्छे से गर्म होने देंगे और उसके बाद जो हमने ये बढ़िया मसाले में मैग्नेट की थी उनको हम इसमें डाल देंगे। तो मैंने सारी ही जो बड़ियाँ हैं वो एक साथ इसमें डाल दी है और अब इसको हम भूनेंगे तेल में जब तक ये गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। तो दोस्तों ये जो हमारी न्यूटी है वो अच्छे से भुन चुकी है और अच्छा सा जो है उसमें गोल्डन ब्राउन कलर आ चुका है। अब मैं इसको निकाल दूंगी और इसी कढ़ाई में मैंने फिर से डाला है दो चम्मच सरसों का तेल और तेल को हम पहले अच्छे से गर्म होने देंगे, उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे कुछ खड़े मसाले। तो यहाँ पे मैंने एक तेज पत्ता लिया है, एक छोटा सा टुकड़ा मैंने दालचीनी का लिया है, एक हरी इलायची मैंने ली है, उसको मैंने अंदर से तोड़ दिया है। साथ में लिया है एक बड़ी इलायची, उसको भी हम तोड़ देंगे, नहीं तो ये जो है उछल के आ जाती है। एक लौंग ली है और इस तरह से हम कुछ खड़े मसाले लेंगे और उनको हम भून लेंगे। तो ये जो खड़े मसाले हैं ये हमारे अच्छे से भून चुके हैं। अब मैंने यहाँ पे यूज किया है एक छोटा चम्मच साबुत जीरा। तो जीरा भी हम तड़कने देंगे। उसके बाद यहाँ पे डाल देंगे प्याज। तो ये एक मीडियम साइज़ का प्याज था जिसको मैंने बारीक चॉप कर लिया है और इसको भी हम एक मिनट चलाएंगे। उसके बाद हम यहाँ पे यूज करेंगे हरी मिर्ची का। तो दो हरी मिर्ची मैंने यहाँ पे ली है, उनको बारीक चॉप करके मैंने यहाँ पे डाल दिया है और एक चम्मच मैंने यहाँ पे लिया है लहसुन का पेस्ट। तो लगभग ये 10 से 12 कलियाँ जो है लहसुन की हैं, इनका हम पेस्ट बना लेंगे और फिर इसमें हम ऐड कर देंगे। और मिर्ची जो है दोस्तों वो आप अपने स्वाद के हिसाब से कम या ज़्यादा रख सकते हैं। आप जितना भी तीखा खाते हैं उतना ही आप इसमें ऐड करिए। साथ में टमाटो प्यूरी मैंने डाली है, एक मीडियम साइज़ का टमाटर मैंने लिया है और उसको मैंने मिक्सी में बारीक पीस लिया है। टमाटर को हम अच्छे से पकने देंगे जब तक कि ये तेल ना छोड़ दे। तो अच्छे से टमाटर भुन चुका है। अब मैंने यहाँ पे डाला है आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक बड़ा चम्मच मैंने यहाँ पे धनिया पाउडर लिया है, लाल मिर्ची पाउडर लिया है। तो तीखा आप कम ज़्यादा रख सकते हैं अपने हिसाब से, और स्वाद के हिसाब से हमने डाल दिया यहाँ पे नमक। और इसको भी हम भूनेंगे और थोड़ा सा मैंने यहाँ पे पानी ऐड किया है ताकि जो हमारा मसाला है वो जले ना। तो मसाला हमारा भुन चुका है अच्छे से और इसने तेल भी जो है दोस्तों छोड़ना शुरू कर दिया है। अब हमने जो न्यूटी ली थी उसको हम इसमें ऐड कर देंगे और अच्छे से हम जो है इसको मिक्स करेंगे। गैस की फ्लेम को एकदम लो रखें। एक से दो मिनट हम इसको ऐसे ही करछी से चलाते हुए पकाएंगे और फिर हम इसमें पानी ऐड कर देंगे। तो मैंने यहाँ पे लगभग दो गिलास के करीब पानी ऐड किया है क्योंकि जो हमारी न्यूटी है वो पानी को एब्जॉर्ब करेगी। और फिर ढक्कन लगा के हम इसको रख देंगे कम से कम सात से आठ मिनट के लिए। फ्लेम को एकदम कम कर देंगे। और देखिए दोस्तों सात से आठ मिनट हो चुके हैं और हमारी जो न्यूटी है वो अच्छे से पक चुकी है। और अब मैंने इसमें डाला है आधा छोटा चम्मच गरम मसाला और थोड़ा सा डाला है कसूरी मेथी और इसको मिक्स कर देंगे और एक से दो मिनट हम इसको और कुक करेंगे। तो सब्ज़ी दोस्तों हमारी तैयार है। अगर आप इसकी ग्रेवी को थोड़ा और पतला करना चाहते हैं तो आप इसमें पानी ऐड कर सकते हैं और जो हमने खड़े मसाले इसमें डाले थे उनको हम इससे हटा देंगे। तो मैंने थोड़ा सा पानी और ऐड किया है ताकि थोड़ा सा ग्रेवी मेरी थोड़ा सा पतली हो जाए। बहुत स्वादिष्ट बन के तैयार होती है, एकदम डिफरेंट इसका टेस्ट आता है दोस्तों। एक बार बना के ज़रूर देखिए और हरे धनिए से गार्निश करके अब हम इसको सर्व करेंगे। तो थैंक यू सो मच दोस्तों मेरी वीडियो को वॉच करने के लिए, मुझे अपना प्यार और सपोर्ट देने के लिए और आगे भी ऐसे देते रहें। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए आप सभी को मेरा प्यार भरा प्रणाम। Thank you once again.